हेलो बच्चों, नीट 2019 का क्वेश्चन है ये। Two similar thin equiconvex lenses of focal length f each are kept coaxially in contact with each other such that the focal length of the combination is f1 when the space between the two lenses is filled with glycerin. Okay, so यहाँ पे जो दोनों के बीच का स्पेस है वो ग्लिसरीन से फिल किया गया, which has the same refractive index as that of glass. मतलब, ग्लिसरीन का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है बच्चों, बोला गया ग्लास के बराबर होगा, दैट मीन्स कि जो लेंसेज हैं उनके बराबर होगा। Then equivalent focal length is F two, find the ratio of F one upon F two will be. Ratio पूछा जा रहा है कि रेशियो क्या होगा F one upon F two का। <clears throat> तो देखिए यहाँ पर कॉन्वेक्स लेंस, हम लोगों को कॉन्वेक्स लेंस दिया हुआ है बच्चों, ठीक है, और बोला गया कि ये जो कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है, ये जो कॉन्वेक्स लेंस है इनके बीच का जो गैप है, है ना, यहाँ जो गैप है इनके बीच का, इसको ग्लिसरीन से फील कर दिया गया, ठीक ना, यहाँ पर ग्लिसरीन से फील किया गया। तो फिल करने से पहले बोल रहा है कि फिल करने से पहले जो focal लेंथ है वो focal लेंथ एफ वन है, तो पहले सिंगल है ना, पहले जो सिंगल, अ, ये है लेंस है उसका आप निकाल के देखिए। तो सिंगल लेंस के लिए देखिए फोकल, अ, focal लेंथ कितना आएगा, जैसे एक सिंगल लेंस यहाँ पर अपने पास है कॉन्वेक्स, ठीक है, रेज इधर से जाएगा तो फर्स्ट सरफेस का रेडियस पॉजिटिव होगा, सेकंड सरफेस का रेडियस नेगेटिव होगा, क्योंकि सेकंड सरफेस का रेडियस आप मेजरमेंट करने के लिए लाइट का के अगेंस्ट जाएंगे तो आपको नेगेटिव मिलेगा। तो अगर आप सिंगल का देखें तो म्यू माइनस वन, क्योंकि दोनों साइड में एयर है तो आपको म्यू माइनस वन लिखना पड़ेगा, क्योंकि म्यू वन यहाँ पर वन हो जाता है, ठीक है। One upon R minus minus one upon R, क्योंकि one upon R one minus one upon R two होता है, तो are to तो नेगेटिव होगा, अभी जस्ट समझाया आपको मैंने। तो यहाँ से आपको जो focal लेंथ मिलेगा ना, या फिर वन अपॉन एफ मिलेगा, वो mu minus one into two by R होगा, ठीक है, एक इंडिविजुअल का। तो दोनों का अगर आप यहाँ देखें तो आप लिखेंगे one upon F plus one upon F, ठीक है, तो ये पूरे इक्विवेलेंट का मिलेगा टू बाई एफ, ठीक, तो ये टू बाई एफ हो गया। बट अब बोला गया कि यहाँ पर हम लोग क्या करें कि जो इनके बीच का गैप है, जैसे मान लीजिए एक कॉन्वेक्स लेंस ये हो गया, दूसरा कॉन्वेक्स लेंस ये हो गया, तो इनके बीच का जो गैप है उसके बारे में इंफॉर्मेशन दिया कि यहाँ पर हम लोगों ने ग्लिसरीन से फिल कर दिया ऐसे। तो कैसा दिखेगा अभी देखिए, एक आपको कॉन्वेक्स दिखे, कॉन्वेक्स दिखेगा, एक आपको कॉन्केव दिखेगा, फिर एक कॉन्वेक्स दिखेगा। तो टोटल अब तीन लेंस अब आपको दिखेगा, ठीक है। तो अब आपको तीन जब लेंस दिखेगा, है ना, तो अब आप क्या करें, तो यहाँ पर इन दोनों का तो आपको मालूम है, सिर्फ इसका निकालना है, तो इसका निकालिए और फिर उसका बाद से इक्विवेलेंट फाइंड कीजिए। तो देखिए यहाँ पर रेज अगर आप देखें तो ऐसे जा रहा है, तो इसमें फर्स्ट सरफेस नेगेटिव होगा और सेकंड सरफेस क्या होगा बच्चों, पॉजिटिव होगा, क्योंकि सेकंड सरफेस के लिए रेज के डायरेक्शन में जाएँगे मेजरमेंट करने तो पॉजिटिव, एंड फर्स्ट सरफेस का आप रेज के अगेंस्ट जाएँगे मेजरमेंट करने तो नेगेटिव होगा। तो आप लिखेंगे यहाँ पर इसको, ये एफ वन मालूम है अपने को, एफ थ्री मालूम है, एफ टू निकालना है, तो one upon F two is equal to, formula देखिए मालूम होना चाहिए आपको लेंस मेकर्स का, मैं पूरा लिख देता हूँ। तो यहाँ पर दोनों साइड में एयर एज्यूम करने होंगे अपने को, तो यहाँ पर 1.5 by 1 minus 1 into first surface negative तो minus one by R, second surface positive तो one minus one by R, ठीक है। तो अब ये हो जाएगा कितना, 0.5 that is one by two minus two by R, तो ये माइनस वन बाई आर मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर भी जो है ना सारी वैल्यूज़ को पुट करके एक इंडिविजुअल का फोकल लेंथ देखते हैं कितना आता है आर के टर्म में। तो देखिए यहाँ पर 2 और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 माइनस 1, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 है तो आप रख दीजिए। तो देखिए ये 2 into zero point five by R that is one by R आएगा। तो एक इंडिविजुअल कॉन्वेक्स लेंस का जो फोकल लेंथ मतलब जो वन बाई एफ है वो वन बाई आर आ रहा है, मतलब फोकल लेंथ आर के बराबर यहाँ पर हम लोग को मालूम हो रहा है। तो आप एक काम करें, जो ये कॉन्वेक्स, जो कॉन्केव लेंस है ना बीच में आया है ग्लिसरीन, ग्लिसरीन की वजह से, उसको एफ के टर्म में कन्वर्ट कीजिए। तो जैसा कि हम देख रहे हैं कि one by R is equal to one by F है, तो यहाँ पे one by F two is equal to क्या हो जाएगा, इस वन बाई आर को वन बाई एफ से रिप्लेस कीजिए और माइनस को एज इट इज छोड़ दीजिए, तो ये वन बाई एफ हो गया। तो अब अगर आप यहाँ पे इक्विवेलेंट निकालते हैं वन बाई एफ टू, तो एक आप कॉन्वेक्स का लिखेंगे, दूसरा आप कॉन्केव का लिखेंगे, फिर आप कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स का लिखेंगे, तो कैंसिल होगा, तो वन बाई एफ। तो अगर ये आपको यहाँ से एफ टू मालूम करना है तो एफ टू क्या लिखेंगे, एफ लिखेंगे। बट इधर से अगर आपको एफ वन, इसको कैपिटल एफ वन दिया होता, तो अगर इधर से आप कैपिटल एफ वन लिखेंगे तो एफ बाई टू लिखेंगे। तो अब यहाँ पर रेशियो फाइंड कीजिए आप, F one by F two that is F by two upon F, तो एफ से F cancel, one by two. तो बच्चों यहाँ पर F one by F two is equal to one by two इसका रेशियो आएगा। तो option number four is the right answer.